दोस्तों jp power की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज काफ़ी बड़ी गिरावट है, लेकिन ये गिरावट सिर्फ जयप्रकाश पावर वेंचर्स लिमिटेड में नहीं है, बल्कि पूरे बाजार में ज़बरदस्त गिरावट है। अब ये गिरावट क्यों हो रही है इसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और जिस तरह से कि स्टॉक फिर से सिंगल डिजिट में आ गया है, क्या इस समय हमें स्टॉक से निकल जाना चाहिए या फिर वापस हमारे पास डिप में खरीदारी का ये मौका है, समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। बड़े फंड हाउस का क्या रुझान है, जिस तरह से बड़ी डील हो रही है उसमें क्या खरीदारी हो रही है या फिर सिर्फ बिकवाली हो रही है, जिससे हमें भी आगे की रणनीति तय करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो सकती है। तो उसको डील को समझने की कोशिश करेंगे और आगे की बाजार का क्या सिनेरियो है और इतनी बड़ी गिरावट के पीछे वजह क्या रही उसको भी समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम आज बाज़ार की बात करें तो अभी लगभग डेढ़ बजे के आसपास का टाइम है। B S E Sensex sixty four thousand nine hundred eleven के स्तर पर है, यानी पैंसठ हज़ार के स्तर को भी इसने तोड़ दिया है। आप ये देख ही सकते हो कि लगातार बाजार में गिरावट का माहौल बना हुआ है। 600 पॉइंट की भारी गिरावट हुई है, यानी पॉइंट नाइन टू परसेंट टूटा है बी एस ई सेंसेक्स, लगभग वन परसेंट की गिरावट। अब आप देख ही सकते हो कि आज बाजार की शुरुआत ही निगेटिव हुई थी और उसके बाद गिरावट लगातार बढ़ रही है। इस समय गिरावट बहुत बड़ी है और सिग्नल बहुत ज़्यादा वीक दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो निफ्टी एनर्जी में गिरावट उससे भी ज़्यादा है, 26,603 के स्तर पे 369 पॉइंट की भारी गिरावट है, यानी 1.37% डाउन है निफ्टी एनर्जी और इसका निगेटिव इफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है jp power में भी। अब ये जो गिरावट उसके पीछे वजह इंटरनेशनल मार्केट। कल जो इंटरनेशनल मार्केट में बहुत भयंकर गिरावट हुई उसका असर आज हमारे बाजार में भी देखने को मिला और ये गिरावट बढ़ रही है। कल देखें तो डाउ जोन 33,002 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहाँ पे 1.29% की बड़ी गिरावट थी। एस एंड पी 500 की बात करें तो 4,229 के स्तर पे 1.37% की बड़ी गिरावट के साथ में क्लोजिंग दी है। नैस्डैक कॉम्पोजिट की बात करें तो 13,059 के स्तर पे 1.87% की ज़बरदस्त और बम्पर गिरावट थी। रजल 2000 इंडेक्स की बात करें तो 1727 के स्तर पे 1.69% की गिरावट। तो सभी इंडेक्स के अंदर बहुत भारी गिरावट था और इसका असर हमारे बाजार में भी देखने को मिला। गिरावट के साथ शुरुआत हुई और ये गिरावट अब बढ़ रही है। अब jp power की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत 10 पर हुई, यानी शुरुआत तो 2 डिजिट में हुई। कल की क्लोजिंग 10.05 के आसपास थी, लेकिन आप देख रहे हो ये दिन भर की आई है वहाँ से गिरावट शुरू हो गई और 9.35 का इसने इंट्राडे में लो बनाया। यानी स्टॉक काफ़ी नीचे है। वैसे आपको ये पता ही होगा इसने 10.80 का हाई बनाया था, वहाँ से आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा इसमें फिर करेक्शन आया। इस समय 9.50 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 5.47% की बड़ी गिरावट हो रही है। इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो पिछले कुछ दिनों से लगातार निगेटिव ट्रेंड में ही चल रहा है स्टॉक।
छः छब्बीस सितंबर की बात करें स्टॉक की closing ten point five five के आसपास थी, कोई भी अपडाउन देखने को नहीं मिली। सत्ताईस सितंबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग टेन पॉइंट फोर फाइव के आसपास थी, पॉइंट नाइन परसेंट की गिरावट हुई। अगर हम अट्ठाईस सितंबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग टेन पॉइंट फोर जीरो के आसपास रही, जहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट की गिरावट थी। उनतीस सितंबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग टेन पॉइंट टू फाइव के आसपास, जहाँ पे वन पॉइंट फोर परसेंट की बड़ी गिरावट हुई। और तीन अक्टूबर की बात करें यानी कल की, तो टेन पॉइंट जीरो फाइव के आसपास स्टॉक आया टू परसेंट की गिरावट के साथ। तो देख सकते हो कि पिछले चार पाँच ट्रेडिंग सेशन से लगातार गिरावट होती है और आज गिरावट काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और इसके पीछे वजह है बाजार में गिरावट। आज वॉल्यूम में ज़बरदस्त इजाफा है और ये समझ सकते हो इस वॉल्यूम का मतलब ये है कि यहाँ पे बिकवाली भी बड़ी हो रही है। तो पिछले एक महीने पहले इसका थर्टी थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, नाइन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले सिक्सटीन करोड़ का वॉल्यूम था, फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल सेवनटीन करोड़ का वॉल्यूम था, फाइव करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। लेकिन आज देख सकते हो कि लगभग एक बजे के पहले ही ट्वेंटी थ्री करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम आया और आप देख ही सकते हो वॉल्यूम बहुत भारी है। अब यहाँ पे ये जो गिरावट बनी है बाज़ार में, इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कि आरबीआई की देख सकते हो कि जो मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी की बैठक आज से शुरू हो चुकी है और इसमें आरबीआई क्या फैसला लेगा इसी को लेकर बाजार इस समय बहुत ज़्यादा दुविधा में है। तो ये चार अक्टूबर से लेकर छः अक्टूबर तक आरबीआई की मॉनिटरिंग पॉलिसी की मीटिंग होगी और उसके बाद में क्या आरबीआई इस बार ब्याज दरों को और बढ़ाएगा या फिर उसको अनचेंज रखेगा, इसी को लेकर यहाँ पे बाजार इस समय वेट एंड वॉच की स्थिति में और देख सकते हो कि इसका असर निगेटिव बाजार पे पड़ रहा है, साथ में सोने की कीमतों पे भी पड़ रहा है, यानी गोल्ड भी इस बार गिरावट के चपेट में आ चुका है। हर बार ऐसा होता है कि जब मार्केट गिरता तब सोने की प्राइस बढ़ती है, इस बार गोल्ड भी साथ में गिर रहा है और देख सकते हो कि बाजार में तो ज़बरदस्त गिरावट हो रही है। तो आरबीआई की इस मॉनिटरिंग पॉलिसी के पहले ही यहाँ पे बाजार में माहौल निगेटिव बना है। वैसे जो उम्मीद की जा रही है कि आरबीआई अपनी मौजूदा ब्याज दरों को यथावत रखने का ऑप्शन चुन सकता है, यानी अनचेंज रख सकता है। शेयर मार्केट सोने की कीमतों में गिरावट के पीछे ये एक आशंका, ये कारण भी हो सकती है। यदि इन्वेस्टर का मानना है कि ब्याज दर स्थिर रहेगी तो फिर मुद्रास्फीति बचाव के रूप में सोने को सुरक्षित निवेश के रूप में चुनने की प्रक्रिया कम हो सकती है, जो सोने की कीमतों में गिरावट का कारण बन रही है। तो देख सकते हो कि अगर आरबीआई की तरफ से जो फैसला होगा उसके पहले यहाँ पे माहौल थोड़ा सा निगेटिव बना हुआ। इसके बीच में एक अच्छी खबर यह है कि कोल इंडिया की तरफ से जो देखे तो कोल सप्लाई किया गया है वो डिमांड से ज़्यादा किया गया है, यानी आप देख सकते हो कि कोल शॉर्टेज बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही है। और ये खबर में जो आप समझ सकते हो कि इस बार कोल इंडिया लिमिटेड के जो चेयरमैन और एमडी है पीएम प्रसाद, उनका कहना है कि जितनी थर्मल पावर प्लांट की जो रिक्वायरमेंट थी उससे ज़्यादा हमने कोल सप्लाई किया। तो यहाँ पे देख दो कि ये उन्होंने जो लेटेस्ट जो आंकड़े जारी किए जिसमें 294.8 मिलियन टन जो है फर्स्ट सेकंड हाफ में के अंदर फाइनेंशियल 2020 में इन्होंने सप्लाई किया टोटल कोल का, जो 1.8 मिलियन टन ज़्यादा है, यानी 293 की डिमांड थी, उसके सामने 294.8 मिलियन टन का कोल सप्लाई किया गया फर्स्ट हाफ के अंदर। तो देख सकते हो कि काफ़ी समय के बाद ऐसा देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे जितनी डिमांड है उससे ज़्यादा सप्लाई की गई है कोल की, यानी 294.8 मिलियन टन फर्स्ट हाफ में यहाँ पे सप्लाई किया गया, जबकि डिमांड थी 1.8 मिलियन टन कम, यानी 293 मिलियन टन की ही डिमांड थी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है।
फाइनेंशियल 2024 में 610 मिलियन टन का टोटल कोल की सप्लाई की गई है, जो चार प्रतिशत ज़्यादा है डिमांड के मुकाबले। डिमांड थी 586.6 मिलियन टन की। तो देख सकते हो कि इस समय कोल बेस्ड पावर प्लांट पूरी क्षमता से अपना काम करेंगे, क्योंकि उनको कोल की सप्लाई का कोई प्रॉब्लम नहीं था। ऐसे में आने वाले समय उसका रिजल्ट पॉजिटिव देखने को मिल सकता है क्वार्टर टू के दरमियान। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट पर नाइन पॉइंट एट जीरो की प्राइस से twenty three lakh twelve thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर बयालीस मिनट पर नाइन पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से twenty eight lakh eighty thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी और हुई, यानी सुबह सुबह बाजार खुलते यहाँ पे खरीदारी शुरू हुई। फिर दस बजकर एक मिनट पर नाइन पॉइंट एट जीरो की प्राइस से twenty three lakh fifty two thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। फिर दस बजकर बारह मिनट पर नाइन पॉइंट सेवन जीरो की प्राइस से twenty three lakh ninety eight thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई। उसके बाद दस बजकर पचास मिनट पर नाइन पॉइंट एट जीरो की प्राइस से twenty two lakh fifty five thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। फिर ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर नाइन पॉइंट एट जीरो की प्राइस से twenty four lakh eighty six thousand शेयरों की फिर से एक बिकवाली हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर नाइन पॉइंट सेवन जीरो की प्राइस से twenty two lakh sixty four thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी फिर से हुई। तो सुबह सुबह आप देख सकते हो कि यहाँ पे बिकवाली और खरीदारी दोनों ही हो रही थी, यानी 12 बजे के पहले खरीदार और बिकवाल दोनों ही एक जैसे ही थे और इस वजह से थोड़ा सा इसको स्टेबिलिटी मिली, लेकिन उसके बाद में गिरावट शुरू हो गई। ग्यारह बजकर चौपन मिनट पर नाइन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से twenty six lakh one thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई और फिर उसके बाद बारह बजकर अड़तालीस मिनट पर नाइन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से twenty one lakh twenty thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। तो देख सकते हो कि प्राइस नीचे आने के पीछे वजह कि बारह एक बजे के बाद इसमें कुछ बड़ी बिकवाली हुई। जब बाजार में गिरावट का माहौल बनने लगा तो यहाँ पे भी बड़े फंड हाउस ने बिकवाली करनी शुरू कर दी। वैसे jp power के लिए अच्छी खबर यह है कि इस लेवल पे भी काफ़ी अच्छी खरीदारी बड़े फंड हाउस की हो रही है, यानी बाजार संभल गया तो यहाँ पे jp power में फिर से तेजी आ सकती है, लेकिन फिलहाल सेंटीमेंट बिगड़े हुए और ऐसे में बाजार में गिरावट होगी और ये स्टॉक भी नीचे जा सकता है। तो अगर आप भी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं और आपने छः सात रुपये के आसपास शेयर खरीदे हुए हैं और आपको इस अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है तो इस समय एक बार प्रॉफिट बुक आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो डरने की कोई बात नहीं, इस समय बने रहे। क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है और बेहतर रिजल्ट की इस बार उम्मीद कर रहे हैं और क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद इसको एक नया ट्रिगर मिलेगा और उसके बाद तेजी से स्टॉक आगे बढ़ सकता है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को तो डरने की कोई बात नहीं, चाहे प्राइस कितनी भी नीचे आए, आने वाले पर डेफिनेटली ये स्टॉक आगे जाएगा। लेकिन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर इस समय फैसला ले सकते हैं, वो चाहे तो एक बार प्रॉफिट बुक कर ले, क्योंकि बाजार के सेंटीमेंट बहुत ज़्यादा बिगड़े हुए हैं और आज सिक्सटी फाइव थाउजेंड के स्तर को भी बीएसई सेंसेक्स ने तोड़ा है, तो ये रिस्क तो बनती है यहाँ पे। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.